Hello everybody, this is CA Navneet Mundhra from Navin classes Kolkata. और आप सब अपने लास्ट एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हो कि सर इतना मेहनत किया है, ये सत्रह दिन जो हमने जिया है ना सर, हम ही जानते हैं हम कैसे जिए। हमने अपनी दिवाली भी सेक्रीफाइस की है इस पर्टिकुलर ईयर में, और अब हम इस सेक्रीफाइस से बेस्ट टू बेस्ट रिजल्ट्स चाहते हैं। तो यार आखिरी अध्याय जैसे हम बोले थे, आखिरी अंतिम अध्याय है हमारे लिए ये, तो ये जो पेपर है ये आपका आखिरी पेपर होता है, तो इसको तो यार अच्छे से देना होगा, कॉन्फिडेंस को तीन गुना करके निकलना होगा कि अच्छा लगे मन को जब एग्जाम दे के निकले, यार हो जाएगा, एक अंदर से बात आना चाहिए, हो जाएगा यार, निकाल लेंगे इस बार। क्योंकि अगर आप सेल्फ मोटिवेटेड रहेंगे, आप अंदर से इतना सा सोच लेंगे ना बस कि यार नहीं यार हो जाएगा, टेंशन नहीं है। Audit E I S M we all know कैसा जाता है पेपर, उसका खास बात यही है उन पेपर्स का कि वो एग्जाम्स हो गए, मतलब the best part of audit exam is that it is over. So don't predict anything right now. बस अंदर ही अंदर एक कॉन्फिडेंस लेके रखना है, यार ऐसा भी नहीं गया कि चालीस नहीं आएगा, ऐसा भी नहीं गया कि पचास नहीं आएगा। FM को फाड़ दीजिएगा ताकि आपका जो ये पुराना पुराना पेपर्स में अगर कोई ऊंच नीच हुआ भी हो तो वो सब कवर अप हो जाए। तो बी एक्साइटेड, बी अटेंटिव, ताकि आप अभी लास्ट में जाके थको ना। और जनरली इस एग्जाम के बाद होता ही ये है कि सर हमारा माथा बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट हो चुका होता है, तो हमें थोड़ा खाली करने का है, तो आराम से FM को के पहले आप एग्जाम से आके आपको टैक्स जैसे पढ़ने बैठने का दरकार नहीं है, थोड़ा रेस्ट ले सकते हो। Have a one hour to two hour sleep, एकदम आराम से नैप लीजिए, रेस्ट कीजिए, बॉडी को रेस्ट दीजिए और फिर चालू कीजिए, क्योंकि एकदम आते ही पढ़ाई करने का सोचेंगे तो नहीं होगा। तो ये पर्टिकुलर वीडियो आप अगर अभी देख रहे हो तो अभी देखो, और या तो दो घंटे बाद देखो, बट ट्राई कि आप ये वीडियो देख ही लो और कोशिश करो कि जितने टिप्स मैं दे रहा हूं वो अच्छे से फॉलो कर सको, और एग्जाम के लिए रिवीजन करने के लिए जो स्ट्रैटेजी आपके लिए बेस्ट होनी चाहिए मैंने प्रस्तुत किया। आप इसमें थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते हैं, बट ये मेरे तरफ से बेस्ट स्ट्रैटेजी होगी। चलिए बताता हूं कैसे। अब एग्जाम डे पे जरूर से जरूर एक काम करना, यानी सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर को जब आपका एग्जाम हो, आप उस दिन www.rbi.org.in में चलो जरूर जाइएगा और उसमें जाके आप जो रिसेंट कट ऑफ रेट्स है, चाहे वो रेपो रेट हो, रिवर्स रेपो रेट हो, एमएसएफ रेट हो और सीआरआर हो, एसएलआर हो, वो देख लीजिएगा। क्यों? ताकि अगर एग्जाम में जब लिखना पड़े तो आप एकदम मक्खन रूप में आ, आज का मतलब एग्जाम वाला डेट दे के लिख पाओ, और इससे अच्छा प्रेजेंस ऑफ माइंड नहीं कहलाएगा। ये स्ट्रेटजी आपको कोई नहीं बताएगा सिवाय मेरे। डन है सबको? Next, you would be tired after giving your seven exams. मैं बता दूं आपका एकदम हालत खराब हो चुका होगा। हम लोग का भी होता था, हम लोग लास्ट एग्जाम में पढ़ने का इच्छा ही नहीं करता था, और ये इच्छा आपके साथ भी होगा। आपका माइंड और बॉडी बोलेगा कि यार और नहीं पढ़ना है, बट समझ लेना वो एक दिन ही है जो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो इट टेक्स वन डे, एक दिन और बस पुश कर लेना अपने आप को कि यार नहीं आज डाउनलोड नहीं करेंगे Instagram, आज नहीं देखेंगे, बस आज रात को आके देख लेंगे, क्योंकि ये एग्जाम अच्छा जाने से ना पूरा होता ना, अंत भला तो सब भला हो जाता है। परफेक्ट है सर, परफेक्ट है। अब बताइए सर डे वाइज कैसे हमें पढ़ना है। सबसे पहले आपको फिफ्टींथ ऑफ नवंबर को मैंने बोला लेट इवनिंग, मतलब आने के बाद आप सो गए, सात साढ़े सात बजे अगर आप पढ़ाई करना स्टार्ट किए तो सात साढ़े सात बजे के बाद आप आराम से सीओसी यानी cost of capital, capital structure और डिविडेंड पॉलिसी कंप्लीट कर सकते हो। मैंने कॉस्ट में जनरल टिप्स भी शुरू में दिया था, पांच मिनट का है वो, तीन मिनट का है वो, वो भी सुन लीजिएगा अगर आपका नहीं सुना हुआ है तो, क्योंकि उसमें मैंने बोला है कि विथ रिवीजन आपको प्रैक्टिस करना जरूरी है रिटर्न, और FM में काफी टाइम रहेगा प्रैक्टिस करने के लिए, क्योंकि यहाँ फॉर्मेट लेस सम्स होते हैं ज्यादा, तो वहां पे आप फटाफट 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 करके भी एक जगह लिख के सम्स कर सकते हो, तो ज्यादा सम्स प्रैक्टिस कर सकते हो as compare to accounts and cost. Okay sir, तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल का चार से पांच सम्स हो सके तो पांच सम्स प्रैक्टिस करना है आपको। कैपिटल स्ट्रक्चर का भी पांच सम्स प्रैक्टिस करना है। Give focus on important topics. मैंने इससे पहले FM के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, FM का पेपर पैटर्न कैसा आ सकता है, क्या आ सकता है, इको में कैसे अच्छा नंबर लाए, सब सब गुरु ज्ञान आपके लिए डाला है। ये तो आखिरी गुरु ज्ञान है आप सबका आखिरी पेपर के लिए। Done sir. Sir dividend policy में दो सम्स प्रैक्टिस कीजिएगा, उससे ज्यादा नहीं, एक एमएम का और एक ग्राहम एंड डॉड का, सॉरी वॉल्टर एंड गॉर्डन का। ओके सर, इसके बाद आप सो जाइए आराम से। तीन चैप्टर आपने कर दिया, एक चंक कंप्लीट हो गया। अगला दिन सुबह उठ के इजी इजी चैप्टर जैसे कि लेवरेज फटाफट कंप्लीट कीजिए। डोंट ट्राई कि लेवरेज हम पंद्रह को कर ले, क्योंकि आप उस चैप्टर में अगेन टाइम वेस्ट करोगे करके। आप टेक्निकल चैप्टर उठाओ जिससे आपका दिमाग चले भी और इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम। मतलब मैंने जो पहले तीन दिए हैं वो करीब करीब आपके लिए बीस से पच्चीस नंबर का सेट है, तो पहले वो कंप्लीट करो, फिर आप अगला बीस से पच्चीस नंबर का सेट लो विच इज लेवरेज, रेशियो और management of receivables, inventory and cash budget. Cash budget का एक सम जरूर बनाना, मैनेजमेंट ऑफ रिसीवेबल्स का कैश का एक दो सम्स बना लेना, इन्वेंट्री कॉस्ट में पड़ा हुआ है, अगर ग्रुप टू सिर्फ दे रहे हो तो एक ईओक्यू का सम्स भी देख के जाना। उसके बाद रेशियोज के चार सम्स रिटर्न प्रैक्टिस करना मिसिंग फिगर वाले, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है वो आपके लिए, और लेवरेज का भी मिसिंग फिगर का सम्स और नॉर्मल सम्स। तो इस तरीके से आपको ये प्रैक्टिस करना है सुबह सुबह उठते ही। अगर आप आराम से उठते हो, सपोज कर लो छः साढ़े छः सात बजे, तो आपका ये पर्टिकुलर काम बारह बजे तक सलट जाएगा। फिर आप आराम से दिन के टाइम पे और दो चैप्टर सलटाओगे जो कि है मैनेजमेंट ऑफ रिसीवेबल्स और वर्किंग कैपिटल। कनेक्टेड चैप्टर है, तुरंत तुरंत हो जाएगा। मैनेजमेंट ऑफ रिसीवेबल्स में आप कम से कम पांच सम्स बनाओगे और वर्किंग कैपिटल में चार सम्स, ये जरूर से जरूर करके जाइएगा आप। अब ये दो चैप्टर भी एक सेट हो गया जिससे एक आता ही आता है, तो इसको पहले कर लेंगे आप और वो ऊपर वाला कर लोगे। सर ऊपर वाला कितना नंबर का आएगा? ऊपर वाला पंद्रह से बीस नंबर का आएगा और ये आपका पंद्रह नंबर का आएगा या दस नंबर का आएगा। तो यहाँ हमारा टोटल मिला के पच्चीस नंबर का सेट एक और कंप्लीट हुआ। लास्ट हम FM को ब्रेक देंगे थोड़ा देर और अब हम चालू करेंगे इवनिंग के टाइम पे, यानी डे टाइम में करीब करीब चार बज गया होगा ये टॉपिक्स खत्म करते करते। फिर हम इवनिंग के टाइम में चार बजे के बाद हम नेशनल इनकम और मनी मार्केट पढ़ेंगे, यानी हम पहले इकोनॉमिक्स लेंगे ताकि रात तक हमको इकोनॉमिक्स ना करना पड़े, नींद आने लगता है तो पहले थोड़ा इकोनॉमिक्स करेंगे और थोड़ा वैसा इकोनॉमिक्स करेंगे जो थोड़ा प्रैक्टिकल है, जिसमें सम्स ज्यादा है। और इसलिए मैंने नेशनल इनकम का टॉपिक आपको बोला है करने, जिसमें आपको पांच से छह क्वेश्चन तो प्रैक्टिस करने ही करने कम से कम, और मनी मार्केट के भी तीन से चार क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं। ये आप टॉपिक पक्का से पक्का पहले पढ़ोगे, कोशिश करना टू द पॉइंट पढ़े, अच्छे से रीड करके जाए और थोड़ा बहुत लिखते रहे मेन मेन पॉइंट्स, ताकि आपको रिवीजन करते वक्त आसानी हो। ये करने के बाद आप रात को, यानी करीब करीब आ, समझ लो आपने ये चार बजे पढ़ने बैठे तो आपका आठ नौ बज गया, तो नौ बजे आप कैपिटल बजटिंग स्टार्ट करोगे। नौ बजे जब आप कैपिटल बजटिंग स्टार्ट करोगे, आप कोशिश करोगे कि रात जग के थोड़ा आप कैपिटल बजटिंग कंप्लीट करो, क्योंकि उस दिन आप रेस्ट किए हो तो आज थोड़ा सा जग लो एक्स्ट्रा, मतलब सो बट थोड़ा एक्स्ट्रा पुश करो अपने आप को कि एक डेढ़ दो बजे तक हम पढ़ाई कर पाए। अगर आप वो कर सकते हो तो वेरी गुड, आपका कैपिटल बजटिंग रात को कंप्लीट हो जाएगा। सात सम्स कम से कम प्रैक्टिस करके जाइएगा। और अगर आपका ना हो तो सुबह थोड़ा जल्दी उठ के आप कैपिटल बजटिंग का रिमेनिंग पार्ट कवर कर लीजिएगा, बट अगर कंप्लीट करके सो पाओ तो बेस्ट है। सुबह जल्दी उठ के नहीं तो कर लेना। और मैं मानता हूं सुबह आप जब भी उठो उसके बाद कैपिटल बजटिंग करने के बाद आपके पास रिस्क एनालिसिस करने के लिए इनफ टाइम है सुबह सुबह, जो कि दो घंटे में हो जाता है, ज़्यादा कुछ पढ़ने का नहीं है, सिर्फ चार सम्स प्रैक्टिस करना है, एक सेंसिटिविटी का, एक आपका आर ए डी आर और सर्टेनली इक्विवेलेंट का, और एक दो सम्स आप स्टैटिस्टिकल मेथड का कर लीजिएगा। ये करने से आपका दो ढाई घंटे में ये भी कंप्लीट हो जाएगा। तो करीब करीब मैं मान रहा हूं अब आपका आठ बज गया है। अगर आठ बज गया है तो आठ बजे अब आप दो चैप्टर अपना इको का वापस से उठाएंगे, जो कि पूरा थ्योरेटिकल स्टफ है। जितना लेट इसको याद करके रखोगे, मतलब लेट पढ़ोगे, उतना ज्यादा रिटेन रहेगा और तुरंत एग्जाम में लिख पाओगे आप। तो ये पर्टिकुलर चीज आप करेंगे सुबह सुबह के टाइम पे और फटाफट कंप्लीट हो जाएगा। इंटरनेशनल ट्रेड बहुत ईजी है, लास्ट में रखिएगा इसको, पहले पब्लिक फाइनेंस कंप्लीट कीजिएगा, ज्यादा बड़ा चैप्टर है। ये करने के बाद अगर आपके पास समय बचता है, समरी नोट्स देखिए, रिवीजन नोट्स देखिए अपना, और अपना हैंड रिटन नोट्स देखिए। अगर लगता है कुछ की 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 पॉइंट्स था जो हम नेशनल इनकम या मनी मार्केट का वापस देखना चाहते हैं तो वो देख लीजिए। और एग्जाम में बारह बजे के बाद पढ़ने का मत करिए, हो सके तो बस एक बार बस समरी बुक बार बार देख रहे हैं और कुछ नहीं। FM का थ्योरी को लेके मैं अभी कुछ नहीं टिप्पणी करूंगा क्योंकि वो पर्टिकुलर टॉपिक आपका प्रैक्टिकल से ही निकल जाता है, बट अगर आप थ्योरी पढ़ना चाहते हैं तो बारह बजे के बाद थ्योरी देख सकते हैं। Thank you so much everybody, hope आपको ये गाइडेंस अच्छा लगा हो, हमारा ये सीरीज अच्छा लगा हो और आप इस गुरु ज्ञान सीरीज को आगे से आगे हम लोग के लिए एक होता है ना कि मोटिवेशन की तरह देखो, कारण हम लोग जब ये चीज़ लाते हैं तो हम सब आप लोग के लिए ये सोच के करते हैं कि यार ये इनके लिए कुछ ना कुछ दो चार नंबर दस नंबर जो भी हो एक्स्ट्रा बढ़ा दे। तो all the best everyone for your exam. जरूर से जरूर बताइएगा कैसा गया, और फिर मिलते हैं क्रिकेट खेलने के लिए as usual. And girls don't worry, आप लोग के साथ भी पार्टी करेंगे, आइए सेंटर मिलना है, सबके साथ मस्ती करेंगे। Thank you so much, tata, bye bye.